हेलो दोस्तों गेमिंग जॉन में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम कोड़ फवार वन को ट्राइब करेंगे रियल मी जीटी नियोर 2 के साथ रिजॉलूशन 3X पर रखेंगे 4X पर भी ये गेम प्लेयबल है पर उसमें बहुत ही ज्यादा ओवर हीट करेगा इन ब्लस्ट एक्सर में फ्रे Emma ज्यादा हुब थ्रीएक्सपर भी थोड़ा बहुत बश्रे फ्रेम रोप को सकता है चाल्य बसर द्राइब करेंगे देखते हैं 3S पर कैसी परफोर्मंस बिलेगी 2x पर कोई भी फ्रेम रोग आपको नहीं मिलेगा इजी पर चला लेते हैं ताकि जल्दी से टेस्टिंग हो जाए प्लिप में एकदम स्मूथ है 60fps सेटिंग्स बेस्ट कंपैटिवर रखी है थोड़ा साइफ एक्टिव के लिए आप वीव स्पीड को 2x 3x 4x कर सकते हो और इससे फ्रेम स्किप होगा अगर 1x पर रखोगे तो स्पीड स्लो हो सकते है कहीं कहीं पर तो फिलाल हम 1x पर ट्राइए करें जाप पर स्लो होगी उदर देख लेंगे कितना रखें 4x के साथ तो मैंने यह 4x ही रखा दा वीव ओर गलोग पर उसमें कुछ लोकेशन पर बहुत ही ज्यादा फ्रेम स्किप था वैसे दिकतर 60 के चाल रहा था विदाउट फ्रेम पर गेंड चाल रहा है अंडर्ड पर्षेंट स्पीड है एंड यह प्यास टू से भी बैटर चाल रहा है प्लेस्टेशन में प्लेस्टेशन जो टू है उसमें 60 पर नहीं चलती है गें 55 का स्पास चलती मेरे ख्याल से कहीं कहीं पर उसमें 60 पर पर 55 के च्पे मिंद फ्रेम स्मूठ ब्लस्टेशर है आपको फ्रेम डेखने को मिलका करता एक स्क्रीण पर ब्लस्ट हमार करता हैं और को निफ्ता central में दिखाता हूँ गष्ट नॉर्मल ब्लास्ट में तो कोई सीरियस इसू नहीं है पर एकदम स्क्रीन के पास कुछ ब्लास्ट होगा वोती ज्यादा साइनी टेक्स्टर होंगे उदर फ्रेंड रोप होगा कि बैक्राउंड में डीजे चला रहा है कि स्ट्राइक ना पड़ जाये पता नहीं आवाज रिकोर्ड हो रही है या नहीं उसकी पर अगर हुई तो दिक्कत बढ़ जाएगे मेरे लिए कि डोल वोल भी बज़ रहे हैं किसी कि साद्धी होगा रहा है साइद विदाउट फ्रेम्स की भी एकदम स्मूथ आ रहा है अभी एक बार बलास्ट एक सर देख लेते हैं एक सेकेंड रोप 53 तक गया 50 इस बलास्ट में मिनियूम 50 ही जा रहा है फोर एक्स अगर ट्राई किया होता तो फ्रेम्स और भी ज्यादा होता वैसे उसमें भी 60 चलता पर जहां पर यह बलास्ट होंगे इस तरह का कुछ हैनिवेशन होगा तब भी इस तरह की लिक्कत होंगी वैसे गेम 60 चलेगा 4X पर भी 4X पर डिवाइस बहुत ही ज्यादा ओवर हीट भी करेगा तो मेरे क्या से 4X पर ट्राई ना करना ही बैटर है उसमें बैटरी जाजा जल्दी रेन होगी जाजा जल्दी जाएगी फोन में बैटरी जल्दी डाइड हो जाएगी 3X साई शूटेवल ऑप्शन है इसके लिए तिल डिवेश्टी 1200 से बैटर पर्फोर्मेंस है तो कि उसमें 3X पर स्ट्रगल करता है 54-55 fps है यहाँ पर विदाउट फ्रेम्स की पर एकदम स्मूथ गेम प्ले है 2X पर कोई भी फ्रेम्स रोप नहीं था जब मैंने टेस्ट किया शीदे बौर स्टेज पर चलते हैं किलाल 68 गर्दन गुमाएगा उस टाइम पर एनिमेशन होता है 46 तक गया था पर स्लो फिल नहीं हुआ और यहाँ पर मैंने कोई भी वियू स्पीड ट्विक चेड़ साड़ नहीं किया है उसके साथ सेड़ साड़ करने के वबाद यहां पर यह फ्रेम रोप जो दिखा रहा था यह भी नहीं होगा अलोब फ्रेम स्कीप हो जाएगा उसकी सगह थोड़ा नहीं पर दुरुवत नहीं है यह में एकड़म स्मूट सा रहे कीतना है मरेगा पर एकड़म मखन माफिक कर रहा है 4x पर भी ऐसा ही चलता है और उसमें कभी कबार फ्रेम रोप ज्यादा हो जाता है एंड यह टेमपरेचर ही तना हाई हो जाता जैसे फटेगा फोन वैसे डिवाइस ऐसे फटे नहीं है क्योंकि आपके पर जाएगा तो प्रोसेशर अपने आप स्पीड गिरा देगा तो टेमपरेचर कंट्रोल में आ जाएगा और फिर भी पर वैसा टेमपरेचर नहीं होगा जिससे फोन ब्लास हो जाए कई बार इस तरह की सोफ्ट्वेयर उप्टिमाइजेशन में दिक्कत हो जाती है तो वह स्मार्फोन ब्लास भी हो सकते हैं 3X इजिली हैंडल करेगा यह डिवाइस स्नाइड रेगन 870 है इसमें मीडिया टेक डिमेंसिटी 1200 के साथ आप 2X पर ऐसी परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो यही इन दो जिपसेट का डिफ्रेंस परफॉर्मेंस का पगड़ लेगा इस गेम में कंट्रोलर के साथ इस तरह ही बग हो सकती है यह खिचने में आपको दिक्कत हो सकती है बेस्ट कंपैडेबल पर फास्ट फ्रेमरेट पर यही जिली इसको खीच के नोगट डाउन कर देगा यह कंट्रोल की दिक्कत है जो कि एमिलेटर्स में होती है PCSX2 करके जो एमिलेटर है PC के लिए उसमें भी यह प्रोलम हुआ करती थी मैंने उसी में केली थी बच्पन में पहले प्लेस्टेशन में केली थी बाद में पीसी था तो पीसी में PCSX2 में ट्राइ करी थी उसमें भी सेम दिक्कत हुआ करती थी मिस्स हुआ इस तरह की कंट्रोल लैग आपको फेस करने पड़ सकती है इस गेम में हो रही है गड़ पार टू में नहीं है आपको बहुत ही ज्यादा फार्स्ट टैप करना पड़ेगा कर्स्वाल कर लोगा कर्को बहुत है कर्को剛剛 बहुत है कर्णाक कर्णाbas बहुत awak conception पहले मार दी रहेगी पावर नहीं बच्छी सखाएद इतनी मारने के लिए यहां पर वैसे कोई भी फ्रेंड रोप नहीं है इस लोकेशन के क्योंकि यहां पर इस तरह का इनिमेशन नहीं है कि फ्रेंड रोप हो जाए इदर जो अभी एक्षन होगा इदर जो भी यह है यहां पर फ्रेंड रोप होता है हर एक डिवाइज में पर इसमें नहीं हुआ है 4X पर ट्राइग गया था तब भी नहीं हुआ रहा है जो अभी करन्ट एमिलेटर वर्जन सा रहा है उसमें कुछ इंपरूव किया होगा उसके वजए से नहीं हो रहा है पहले यहां पर फ्रेंड रोप होता था बहुत ही जाड़ा हो जाता था सबी डिवाइज के साथ बाकी के साथ मैंने टेस्ट में किया तो 100 परचेंट शोर नहीं हुआ कि एमिलेटर में फिक्स हुआ या फिर इस डिवाइज में कुछ खास है यह कह सकते इसमें पावरफुल चिप सेट है तो में भी इसके हुज़ए से यहां पर स्मूथ था फोर एक्स पर आप ट्राइ करोगे तो इसके फेस के अंदर जाने के बाद फ्रेम रोप हो जाएगा 40 fps हो जाएंगे पर करेंट इसमें 60 है क्योंकि हमने 3 एक्स पर चलाया हुआ है पर आपको इनकेश ट्राइ करना है तो वी यू स्पीट्विक को आप एट लिस्ट 3 एक्स पर रखें बढ़िया से खेलने के लिए अगर वन एक्स पर भी ट्राइ करोगे तब भी बढ़िया चलेगी पर कुछ लोकेशन पर स्लो हो जाएगी थ्री एक्स पर रखोगे फिर स्लो नहीं होगी थोड़ा सा फ्रेम स्किप हो जाएगा जहां पर स्लो हो सकती है बाकी लोकेशन पर आपकी नॉर्मल से लेगी एकदम स्मूध गेम में नाम मत्तर का फ्रेम रोख आपको देखने को मिलेगा 3 एक्स पर जो की कभी कबार होगा बलास टेक्सर उस तरह के अग जादा बड़ी टेस्टिंग नहीं करेंगा और एडी मैंने काफी लम भी टेस्टिंग करी हुई है 4x के साथ और 4x के साथ बहुती बड़ी अचार राद आगे कुस लोकेशन आती है जहां पर फ्रेम रोख जादा होता 4x के साथ 3x के साथ तो बहुती बड़ी आचार गेम क्लीप में भी 60fps हैं बैग्राउंड में डीजे सा रहा है तो मेरे को क्लीप अभी बंद करनी पड़ेगी तो आज इस वडियो में इतना ही टैस्टिंग है इतनी वडियो से आपका आइडिया हो गया होगा कि ये डिवाज किस तरह से हैंडल कर पाएगा इस गेम को ये गेम एजीली प्लेवल है अगर आप 2x पर ट्राई करते हो तो कुछ इस तरह से चलेगी जैसे की डिवाइस पर कोई भी लोड नहीं है 3x पर ट्राई करोगे तो हलका फूल का फ्रेम रोग होगा किसी किसी लोकेशन पर सेम 4x के साथ 4x पर थोड़ा सज जादा हो जाएगा इस गेम और ओर कंडिशन में बढ़िया चाहरी है 3x बैस्ट सेटिंग रहेगी इसके लिए तो आज किस वीडियो में इतना है था अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जब रोड करें गेमिंग से लेटिड वीडियो के लिए आप यहां सब्सक्राइब कर सकते हैं मिलते अगली वीडियो में किसी दूसरी गेम के साथ